नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं Next9news। हम बात कर रहे हैं केशव प्रसाद मौर्य की, जिस तरीके से लगातार यूपी की सियासत में उनका कद और नाम तेजी से बढ़ता जा रहा है। फिलहाल इस बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। हालांकि ये चर्चा ज़्यादातर कयासों के आधार पर है कि क्या केशव प्रसाद मौर्य mayawati की पार्टी में जा सकते हैं, क्योंकि अगर मौर्य समाज की बात करी जाए तो उन्हें बड़े लेवल पर इसका समर्थन प्राप्त है। हालांकि सिराथू सीट पर जब वो चुनाव लड़े थे तो वो चुनाव हार गए थे और तब इस बात का जो है कहीं ना कहीं सवाल खड़ा हो गया था कि क्या मौर्य समाज का वाकई में उन्हें समर्थन प्राप्त है या फिर इस तरीके की बातें जो है वो अब बनावटी हो चुकी हैं। वहीं अगर mayawati की बात करी जाए तो उन्हें दलितों का समर्थन उन्हें भी प्राप्त था या फिर कहिए आज भी है, लेकिन क्या उस बड़े स्तर पर है कि वो चुनाव जीत पाएंगी। अगर केशव प्रसाद मौर्य अपनी मौर्य समाज को लेकर, अ, दलितों के साथ मिल जाते हैं, यानी कि mayawati के साथ मिल जाते हैं और चुनाव लड़ते हैं, तो क्या यहाँ पर उन्हें एक बड़ी जीत हासिल हो सकती है? क्योंकि अगर, अ, अखिलेश यादव की बात करी जाए तो उन्होंने इस तरीके का प्रलोभन दिया था, कहा था कि 100 विधायकों को लेकर अगर वो पार्टी में आते हैं तो उन्हें मुख्यमंत्री जैसा बड़ा पद दे दिया जाएगा। लेकिन केशव प्रसाद मौर्य भली बात इस बात को समझते हैं कि 100 विधायक अगर वो लेकर कहीं भी जाएंगे तो मुख्यमंत्री पद आसानी से हासिल कर लेंगे। हालांकि विपक्ष में, अ, जो है ऐसी कोई बड़ी पार्टी नहीं है और, अ, अगर वो ऐसा करते हैं तो कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में उनकी सियासी तौर पर मुश्किलें बढ़ जाएंगी, क्योंकि जो भी बीजेपी का नेता अगर किसी पार्टी में जाता है या फिर ऐसा कुछ करता हुआ नजर आता है तो सीबीआई से लेकर ईडी तक तमाम जो, अ, जांच एजेंसियों का शिकंजा है वो लगातार कसना शुरू हो जाता है। और बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री, अ, को लेकर भी इसी तरह की चीज़ें जो है हम, अ, देखते हुए, अ, हम देख पा रहे हैं, हमें नज़र आ रहा है। तो ख़ास तौर पर ये कहा जा सकता है कि क्या केशव प्रसाद मौर्य समाजवादी पार्टी से इतर, अ, बसपा में जाने का सोचेंगे, mayawati के साथ आते हैं, और अगर ऐसा होता है तो किस तरीके से सीएम योगी को नुकसान हो सकता है, क्या उनकी कुर्सी जा सकती है? इन्हीं तमाम सवालों के साथ आपको छोड़े जा रहे हैं। देखते रहिए Next9news। इस खास पेशकश में इतना ही। नमस्कार।